Hello guys, welcome back car parivar. I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, car parivar से जुड़ने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो फाइनली दोस्तों, आज आप मैं आया हुआ हूँ Renault के शोरूम में और आप लोग देख सकते हैं हमारे सामने जितनी भी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, सारी सारी गाड़ियाँ दोस्तों Renault की गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। आप लोग देख सकते हैं हमारे सामने क्यूड खड़ी हुई है। यहाँ पे दोस्तों हमारे सामने ये Renault की ड्राइवर खड़ी हुई है और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे भी ड्राइवर खड़ी हुई है और यहाँ पे दोस्तों हम ड्राइवर ही खड़ी हुई है। और आज दोस्तों हम जिस गाड़ी की वीडियो शूट करने वाले हैं वो दोस्तों गाड़ी अपने में ही एक बहुत ही ज़्यादा खास गाड़ी है, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब गाड़ी है। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों से ज़्यादा वेट ना कराते हुए मैं आप लोगों को वो गाड़ी दिखाने वाला हूँ जिस गाड़ी की आज मैं वीडियो शूट करने वाला हूँ। और आप लोग देख सकते हैं हमारे सामने खड़ी हुई है Renault की Kiger, जो कि दोस्तों ये इसका top model है RXZ। और ये गाड़ी दोस्तों अच्छी खासी लंबी चौड़ी गाड़ी है। इस गाड़ी में दोस्तों हमें अच्छा खासा स्पेस मिलता है। स्पेस की दोस्तों इस गाड़ी में कोई भी ऐसी कमी नहीं है। और इस गाड़ी में दोस्तों हमें अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। गाड़ी में दोस्तों हमें दो सौ पाँच एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो कि दोस्तों देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा इसका ग्राउंड क्लियरेंस है। इस गाड़ी को हम लेके कहीं भी ऑफ राइडिंग कर सकते हैं, कैसी भी रोड है, टूटी फूटी रोड हो, गाँव देहात की कैसी भी रोड हो, हर रोड पर दोस्तों हम इस गाड़ी को लेके जा सकते हैं। और चलिए दोस्तों, मैं आप लोगों को सबसे पहले इस गाड़ी की की दिखा दूँ। Renault की जो Kiger है, इसका दोस्तों जो आर एक्स वेरिएंट है, top model है, इसमें जो हमें की मिलती है आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, इसकी की सच में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अच्छी की है, देखिए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को इस गाड़ी की रेट बता दिया जाए तो ये गाड़ी दोस्तों हमें नौ लाख रुपए एक शोरूम प्राइस इस गाड़ी का हमें पड़ता है ऑल ओवर इंडिया में। और अगर दोस्तों इसके ऑन रोड की बात की जाए तो लगभग दोस्तों ये हमें दस लाख रुपए में ऑन रोड पड़ेगी, जो कि दोस्तों आप लोग अपने स्टेट पे डीलरशिप पे जाके एक बार कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। और इसमें दोस्तों हमें दो इंजन अवेलेबल हैं, एक दोस्तों हमें एक हज़ार सी सी का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन और एक दोस्तों हमें इसमें टर्बो इंजन भी मिल जाता है। तो इस गाड़ी में दोस्तों हमें अच्छी खासी पावर मिल जाती है। तो चलिए मैं आप लोगों को इस गाड़ी का फ्रंट लुक दिखा दूँ। तो आप लोग देख सकते हैं Renault की Kiger, जो कि दोस्तों ये कॉम्पैक्ट SUV है और इसका जो हमें फ्रंट लुक मिलता है ये हमें कुछ तरीके से मिलता है, देख सकते हैं आप लोग। इस वेरिएंट में दोस्तों हमें DRL भी मिल जाते हैं और इसमें दोस्तों जो हमें हेडलाइट्स मिलती है ये हमें LED प्रोजेक्टर के साथ में हेडलाइट्स मिल जाती हैं। आप लोग देख सकते हैं इसका बोनट दोस्तों बहुत ही दोस्तों इसका बोनट हैवी है देखिए। और ये गाड़ी दोस्तों हमें अच्छी खासी सेफ्टी के साथ ही मिल जाती है। अगर दोस्तों मार्केट में बाकी जितनी भी SUV हैं सबसे इसका कंपेयर करूँ तो इसमें दोस्तों हमें फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है और फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग तो दोस्तों हमें सेल्टोस में भी नहीं मिलती है। और चलिए मैं आप लोगों को एक बार इस गाड़ी के DRLs और इसकी जो हेडलाइट्स है ऑन करके दिखा दूँ। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हैं मैंने इसके जो DRLs हैं और इसकी जो हेडलाइट्स हैं मैंने ऑन कर दी हैं। और DRLs का दोस्तों जो लुक है सच में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लुक है। और आप लोग देख सकते हैं इसकी जो हेडलाइट्स हैं ये दोस्तों हमें थ्री डॉट के साथ में अवेलेबल है। ये देखिए इसकी हेडलाइट्स थ्री डॉट के साथ में अवेलेबल है। और फ्रंट से दोस्तों ये गाड़ी अच्छी खासी बेहतरीन गाड़ी लगती है, ऐसा लगता ही नहीं है कि ये गाड़ी दोस्तों हमें इतने कम प्राइस में अवेलेबल है। और इस गाड़ी में दोस्तों हमें बहुत ही अच्छे अच्छे काम की फीचर मिल जाते हैं। जितने भी हमारे काम की फीचर हैं वो हमें सारे के सारे ही इस वेरिएंट में अवेलेबल हैं, क्योंकि ये Renault की Kiger का RXZ top model है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये इसकी जो हमें रेडिएटर ग्रिल मिलती है, देख सकते हैं आप लोग। ये दोस्तों हमें फ्रंट से ब्लैक कलर में मिल जाती है, ब्लैक एंड वाइट कलर का दोस्तों मिक्सिंग हमें इसमें मिल जाता है। और चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को इस गाड़ी का साइड लुक दिखा दूँ तो आप लोग देख सकते हैं Renault की Kiger, जो कि दोस्तों ये इसका top model RXZ है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमें ये RXZ की बैजिंग मिल जाती है। और इस गाड़ी में दोस्तों हमें अच्छे खासे बड़े साइज़ के टायर्स मिल जाते हैं। दोस्तों हमें सोलह इंच के अलॉय व्हील मिल जाते हैं, देख सकते हैं आप लोग। इसमें हमें बहुत ही बड़े साइज़ के अलॉय व्हील मिल जाते हैं। और अगर इसके टायर्स की प्रोफाइल की बात करूँ मैं तो one ninety five sixty five R sixteen सोलह इंच के दोस्तों हमें इसमें अच्छे खासे बड़े साइज़ के अलॉय व्हील मिल जाते हैं, देख सकते हैं आप लोग। एम आर एफ के दोस्तों हमें इसमें टायर्स मिल जाते हैं। और ये देखिए आप लोग देख सकते हैं इसका साइड लुक, ये दोस्तों हमें कुछ तरीके से मिलता है। इसमें जो हमें ओ आर वी एम मिलते हैं ये दोस्तों हमें ग्लॉसी ब्लैक कलर में मिलते हैं। और ओ आर वी एम पे दोस्तों हमें टर्निंग इंडिकेटर मिल जाते हैं। ओ आर वी एम को हम अंदर से इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं और इलेक्ट्रिकली हम अंदर से इसको फोल्ड भी कर सकते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका डोर हैंडल्स, ये भी दोस्तों हमें ग्लोसी ब्लैक कलर मिलता है। रूफ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, रूफ पे हमें यहाँ पे ये रूफ रेल्स मिल जाती है, जो कि दोस्तों ये हमें बहुत ही अच्छी क्वालिटी की मिलती है। देखिए सिल्वर कलर में दोस्तों हमें इसकी रूफ रेल्स मिल जाती है। और ये इसका बी पिलर जो हमें मिलता है ये हमें ब्लैकआउट मिलता है। इसमें दोस्तों हमें बड़े बड़े साइज़ की विंडो मिल जाती है। दोस्तों अब मैं आप लोगों को इस गाड़ी की डायमेंशन बता दूं तो इस गाड़ी में दोस्तों हमें उनतालीस सौ नब्बे एम एम की लेंथ मिल जाती है और इसमें दोस्तों हमें सत्रह सौ पचास एम एम की विड्थ मिल जाती है। तो ये गाड़ी दोस्तों हमें अच्छी खासी लंबी चौड़ी गाड़ी मिल जाती है। इस गाड़ी में दोस्तों हमें पच्चीस सौ एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। तो इसी दोस्तों बात है, इस गाड़ी में हमें अच्छा खासा स्पेस भी मिलेगा। और अगर दोस्तों मैं इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो इसमें हमें दो सौ पाँच एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो कि दोस्तों देखा जाए तो इसमें हमें अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आप लोगों को इस गाड़ी का रियर लुक दिखा दूँ कि इसके दोस्तों टॉप मॉडल में हमें जो रियर लुक मिलता है, देख सकते हैं आप लोग। उसका रियर लुक दोस्तों सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लुक लग रहा है देखिए। और रूफ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमें शार्कफिन एंटीना मिल जाता है देखिए, जो कि ये भी हमें ग्लोसी ब्लैक कलर में मिलता है। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमें हाई माउंटेन स्टॉप लैम्प मिल जाती है देखिए। और इस वेरिएंट में दोस्तों हमें रियर वाइपर और रियर डिफॉगर दोनों के दोनों ही अवेलेबल हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों हमें यह वॉशर भी मिल जाता है। और इस गाड़ी में दोस्तों हमें पीछे कैमरा भी मिल जाता है। और आप लोग देख सकते हैं इसकी जो टेल लाइट्स है ये हमें कुछ तरीके से मिलती है। यहाँ पे हमें Renault की बैजिंग मिल जाती है। यहाँ पे दोस्तों हमें kiger को दे देखिए, यहाँ पे हमें Renault का लोगो मिल जाता है। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों हमें पीछे दो रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। इस गाड़ी में हमें पीछे चार पार्किंग सेंसर भी मिल जाते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमें नीचे दोस्तों ये स्किड प्लेट जो मिलती है ये हमें सिल्वर कलर की मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आप लोगों को इस गाड़ी का बूट स्पेस दिखा दूँ कि इसमें जो हमें बूट स्पेस मिलता है कितने बड़े साइज़ का हमें इसमें बूट स्पेस मिलता है। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हैं सच में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हैवी इसका ये डोर है देखिए। तो चलिए अब आप लोगों को दिखाया जाए कि Renault की kiger में हमें जो बूट स्पेस मिलता है ये हमें कितने बड़े साइज़ का बूट स्पेस मिलता है। तो आप लोग देख सकते हैं Renault की kiger में दोस्तों हमें सच में बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ का बूट स्पेस मिलता है। इसमें हमें 405 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, जो कि इसके कॉम्पिटिटर में देखा जाए तो सब फोर मीटर गाड़ियों में सबसे ज़्यादा बूट स्पेस दोस्तों हमें इसी गाड़ी का मिलता है। वेन्यू ब्रेजा दोनों गाड़ियों से दोस्तों हमें इसमें बूट स्पेस ज़्यादा ही मिलता है। ये देख सकते हैं आप लोग, अच्छा खासा दोस्तों बड़े साइज़ का हमें इसमें बूट स्पेस मिल रहा है और बहुत ज़्यादा गहराई है इसके बूट स्पेस में। देखिए बहुत ज़्यादा गहराई है, लगभग दोस्तों नौ इंच गहराई होएगी इसके बूट स्पेस में। और अगर मैं दोस्तों इसकी स्टेपनी की बात करूँ तो आप लोग देख सकते हैं इसमें दोस्तों जो हमें स्टेपनी मिलती है ये हमें अलॉय व्हील नहीं मिलती है, लेकिन फिर भी दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमें इसमें सीएट का टायर मिल जाता है और ये दोस्तों हमें पंद्रह इंच की स्टेपनी मिल जाती है। एक इंच छोटे साइज़ की दोस्तों हमें इसमें स्टेपनी मिलती है।
और इस वेरिएंट में दोस्तों हमें पीछे पार्सल ट्रे भी मिल जाती है, जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है। देखिए इसमें पार्सल ट्रे भी मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आप लोगों को एक बार इस गाड़ी के टेल लाइट्स ऑन करके दिखा दूँ कि इसमें हमें टेल लाइट जो मिलते हैं ये हमें किस क्वालिटी के मिलते हैं। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हैं इसमें जो हमें टेल लाइट्स मिलते हैं कि हमें फुली एलईडी में टेल लाइट्स मिलते हैं। ये देखिए यहाँ पर दोस्तों हमें इसकी ये रिवर्स लाइट्स मिल जाती है। देखिए यहाँ पर दोस्तों हमें टर्निंग इंडिकेटर्स में मिल जाता है। तो ओवरऑल अगर दोस्तों दूर से देखा जाए तो इस गाड़ी का जो रेयर लुक है सच में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा लाजवाब रेयर लुक है। देखिए बहुत ही ज़्यादा मस्त लग रहा है इसका रेयर लुक। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमें इसका फ्यूल टैंक मिल जाता है, जो कि ये गाड़ी दोस्तों हमें 40 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ में मिल जाती है। और अगर मैं इस गाड़ी के दोस्तों एवरेज की बात करूँ तो इस गाड़ी में हमें अच्छी खासी एवरेज भी मिल जाती है। 20 की एवरेज दोस्तों कंपनी क्लेम करती है। और अगर हम हाईवे की बात करें तो हाईवे पर लगभग दोस्तों सत्रह अठारह की एवरेज हमें ये गाड़ी आराम से दे देगी। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को इस गाड़ी का एक बार इंटीरियर दिखा दूँ कि आप लोग देख सकते हैं। इसमें दोस्तों जो हमें इंटीरियर मिलता है आप लोग देख सकते हैं इसका ड्राइवर डोर ये दोस्तों हमें फुली ब्लैक कलर में मिलता है। और ड्राइवर डोर पर हमें चारों के चारों पावर विंडो के लिए बटन्स मिल जाती है देखिए। और ओ आर वी को हम यहाँ से इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली हम इसको यहाँ से फोल्ड भी कर सकते हैं। और ड्राइवर डोर दोस्तों जो हमें मिलती है ऑटो डाउन और ऑटो अप दोनों के दोनों फीचर के साथ ही मिल जाती है। यहाँ पर दोस्तों हमें स्पीकर मिल जाता है, यहाँ पे हमें ये बॉटल होल्डर मिल जाता है और यहाँ पे हमें थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है। और ये इसका डोर हैंडल्स आप लोग देख सकते हैं अंदर से बहुत ही ज़्यादा दोस्तों हैवी इसका डोर लग रहा है देखिए। और ये भी देख सकते हैं आप लोग देख सकते हैं ग्लोसी ब्लैक कलर में दोस्तों हमें इसमें डोर हैंडल्स मिलते हैं। और ये इसका हैंडल्स ये भी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का लग रहा है। और चलिए मैं आप लोगों को इसकी ड्राइवर सीट दिखा दूँ तो आप लोग देख सकते हैं इसकी ड्राइवर सीट दोस्तों जो हमें मिलती है ये भी हमें दोस्तों प्योर फैब्रिक में मिलती है। बहुत ही अच्छी इसकी ड्राइवर सीट मिलती है। देखिए बहुत ही बड़े साइज़ की इसमें हमें ड्राइवर सीट मिल जाती है। और अगर दोस्तों मैं इसके हेडरेस्ट की बात करूँ तो आप लोग देख सकते हैं इसके हेडरेस्ट को हम अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हैं। ड्राइवर के टॉप मॉडल में दोस्तों हमें हाइट एडजस्टेबल सीटें मिल जाती हैं। और अगर दोस्तों इस सीट की बात करूँ तो इसको हम आगे पीछे रिक्लाइन कर सकते हैं और हाइट एडजस्टमेंट वाला फीचर भी हमें इसके टॉप मॉडल में अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों आप गाड़ी के अंदर बैठा जाए तो आप लोग देख सकते हैं फिलहाल मैं गाड़ी के अंदर बैठ चुका हूँ। और इसके जो इंटीरियर के डैशबोर्ड का जो लुक है आप लोग देख सकते हैं सच में बहुत ज़्यादा बेहतरीन लुक है देखिए। और ये गाड़ी दोस्तों अच्छी खासी SUV है। अगर हम इसमें बैठ के गाड़ी चलाते हैं तो ये देखिए इसमें हमें जो बोनट है वो बिल्कुल साफ़ हमें इसका बोनट दिखाई पड़ रहा है देखिए, बिल्कुल क्लियर दोस्तों इसमें बोनट दिख रहा है। और इसके दोस्तों दोनों के दोनों पिलर जो हैं बिल्कुल साफ़ इसमें दिख रहे हैं। तो इस गाड़ी को चलाने में दोस्तों कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों इसके एसी वेंट्स हमें कुछ तरीके से मिल जाते हैं देखिए। और इस गाड़ी में दोस्तों हमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है, पुश बटन स्टार्ट स्टॉप का भी फीचर हमें इसमें मिल जाता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमें इसमें ड्राइवर आर्म रेस्ट मिल जाता है देखिए, जो कि दोस्तों ये स्लाइड के साथ में आता है, इसको हम स्लाइड भी कर सकते हैं। और आर्म रेस्ट में दोस्तों हमें अच्छा खासा स्पेस भी मिल जाता है। ये देखिए दोस्तों इसमें हमें अच्छा खासा स्पेस मिलता है और ये स्पेस दोस्तों हमें कूलिंग के साथ में अवेलेबल है देखिए।
और इसको दोस्तों हम यहाँ से देखिए बंद कर सकते हैं और यहाँ से दोस्तों हम इसको ओपन भी कर सकते हैं। इस गाड़ी में दोस्तों बहुत ही कमाल के फीचर है। देखिए बहुत ज़्यादा दोस्तों इसमें गहराई भी है, अच्छे खासे इसमें इस गाड़ी में हमें कमाल के फीचर मिल जाते हैं। यहाँ पे इसकी हैंड ब्रेक दोस्तों आप लोग देख सकते हैं क्रोम में मिलती है। ये गाड़ी दोस्तों हमें ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों के दोनों ही गियर बॉक्स पे अवेलेबल है, लेकिन अभी फ़िलहाल जिस गाड़ी की हम वीडियो शूट कर रहे हैं ये दोस्तों मैनुअल में है। ये गाड़ी दोस्तों हमें तीन मोड के साथ में अवेलेबल है, इको मोड, सिटी मोड और स्पोर्ट्स मोड। ये देखिए हम अपने अकॉर्डिंग इसकी जो ड्राइवर ड्राइविंग जो कैपेसिटी है उसको हम दोस्तों सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमें पुश बटन स्टार्ट स्टॉप का फीचर मिल जाता है और यहाँ पे दोस्तों हमें इसकी हज़ार लाइट्स ऑन करने के लिए बटन्स मिल जाती है। इसकी एसी वेंट्स आप लोग दे सकते हैं, उस तरीके से मिलते हैं। और चलिए दोस्तों अब आप लोगों को मैं स्टीयरिंग दिखाता हूँ। स्टीयरिंग आप लोग दे सकते हैं दोस्तों, ये हमें प्योर लेदर मिलता है। स्टीयरिंग पे ही हमें सारे के सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं देखिए। और इस गाड़ी में दोस्तों हमें सेफ्टी की बात कर ली जाए तो इसमें हमें दो एयरबैग मिल जाते हैं। एक एयरबैग हमें स्टीयरिंग पे मिलता है और एक एयरबैग दोस्तों हमें को ड्राइवर पैसेंजर के आगे मिल जाता है। और अगर दोस्तों इसकी स्टीयरिंग देखा जाए तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ग्लोसी ब्लैक कलर का यूज हुआ है जो कि स्टीयरिंग को और भी ज़्यादा शानदार लुक प्रेजेंट कर रहा है। देखिए तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमें इसका जो ग्लव बॉक्स मिलता है, देखिए ये देखिए दोस्तों इसकी ग्लव बॉक्स जो हमें मिलता है ये भी हमें कूलिंग के साथ ही मिलता है और बहुत ही बड़े साइज़ का हमें इसमें ग्लव बॉक्स मिल जाता है। और यहाँ पे भी दोस्तों हमें इसमें एक ग्लव बॉक्स मिल जाता है। देखिए ये भी बहुत ही बड़े साइज़ का ग्लव बॉक्स है। Renault की दोस्तों हर गाड़ियों में हमें जो ग्लव बॉक्स मिलता है बहुत ही बड़े साइज़ के ग्लव बॉक्स मिलते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ड्राइवर सनवाइजर जो कि दोस्तों ये हमें टिकट होल्डर के साथ मिलता है। और को ड्राइवर सनवाइजर भी आप लोगों को दिखा दूँ तो आप लोग देख सकते हैं को ड्राइवर सनवाइजर में हमें यहाँ पे ये मिरर मिल जाता है। इस गाड़ी में दोस्तों हमें एक ऐसा फीचर मिल जाता है जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है। इस गाड़ी में दोस्तों हमें यहाँ पे ये वायरलेस चार्जर भी मिल जाता है, जैसे अपना फ़ोन बहुत ही आराम से कंफर्टेबल चार्ज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब मैं आप लोगों को इस गाड़ी के रिवर्स कैमरे की क्वालिटी भी दिखा दूँ कि इसमें दोस्तों हमें रिवर्स कैमरा जो मिलता है हमें किस क्वालिटी के साथ मिलता है। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हैं इसकी रिवर्स कैमरे की जो क्वालिटी है सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी है। देखिए इसकी रिवर्स कैमरे की क्वालिटी आप लोग देख ही सकते हैं, बहुत ही दोस्तों अच्छी क्वालिटी में इसका हमें रिवर्स कैमरा मिल जाता है। और ये आप लोग देख सकते हैं इसका जो हमें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है ये भी दोस्तों हमें फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों हमें आरपीएम मीटर शो होता है और बीच में दोस्तों हमें इसमें एमआईडी मिल जाती है। देख सकते हैं आप लोग इसमें दोस्तों हमें अपने काम के सारे के सारे फीचर्स मिल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों अब मैं आप लोगों को इस गाड़ी की रेयर वाली सीट दिखा दूँ। रेयर वाली सीट पर दोस्तों हमें कितना स्पेस मिलता है। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं इसका रेयर डोर दिखा दूँ। और सच में दोस्तों इसके जो चारों के चारों डोर हैं बहुत ही हैवी डोर हैं। Renault की दोस्तों हर गाड़ियों में जो डोर मिलता है हमें बहुत ही हैवी डोर मिलते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमें पावर विंडो के लिए बटन्स मिल जाती है। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमें ग्लोसी ब्लैक कलर का यूज हुआ मिल जाता है। देखिए बहुत ही ज़्यादा शानदार लुक लग रहा है इसका। और इस गाड़ी में दोस्तों हमें चार स्पीकर मिल जाते हैं चारों के चारों डोर्स पे। और यहाँ पर दोस्तों हमें वाटर होल्डर मिल जाता है। और आप लोग देख सकते हैं इसकी जो हमें पीछे वाली जो सीट मिलती है इसकी क्वालिटी आप लोग सच में दे सकते हैं बहुत ही लाजवाब क्वालिटी है। देखिए प्योर फैब्रिक में दोस्तों हमें इसकी सीट मिलती है। और इसके जो हेडरेस्ट मिलते हैं इनको हम अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। मतलब चारों के चारों जो हमें हेडरेस्ट मिलते हैं इनको हम अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। और चलिए दोस्तों अब आप लोगों को पीछे वाली सीट पे स्पेस दिखा जाएगी इसमें हमें कितना स्पेस मिलता है। तो ड्राइवर सीट को दोस्तों मैंने अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर रखा है, जैसे कि मैं गाड़ी चलाता हूँ वैसे ही। और आप लोग जानते ही हैं मेरी हाइट साढ़े पाँच फीट है, मैंने अपनी हाइट के अकॉर्डिंग आगे वाली सीट को एडजस्ट कर रखा है। और उसके बाद में दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मुझे इसमें अच्छा खासा लेग रूम मिल रहा है। सच में दोस्तों मैंने अभी तक जितनी भी गाड़ियों की वीडियो बनाई है उनमें सबसे ज़्यादा मुझे लेग रूम इसी गाड़ी में मिल रहा है।
और आप लोग देख सकते हैं इसमें दोस्तों हमें ये अच्छा खासा थाई सपोर्ट भी मिल रहा है। और इस गाड़ी में दोस्तों हमें बहुत ही बड़े साइज़ का पीछे आर्मरेस्ट मिलता है। देखिए बहुत ही बड़े साइज़ के दोस्तों हमें इसमें आर्मरेस्ट मिलता है और आर्मरेस्ट में ही दोस्तों हमें कप होल्डर मिल जाता है। यहाँ पे भी दोस्तों हमें स्पेस मिल जाता है। और ये गाड़ी दोस्तों अंदर से बहुत ज़्यादा चौड़ी गाड़ी लग रही है। देखिए इसमें आराम से पीछे तीन बंदे कंफर्टेबल बैठ सकते हैं, चाहे वो कितने ही मोटे क्यों ना हो। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे भी दोस्तों हमें इसकी ये कैबिन लाइट्स मिल जाती है, जो कि ये हाइलोजन मिलती है। फ्रंट में भी हमें हाइलोजन में कैबिन लाइट्स मिल जाती है। और यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसके जो टॉप मॉडल पड़ता है उसमें दोस्तों जो हमें पीछे रियर एसी वेंट्स मिल जाता है। सच में ये भी ये भी बहुत ही कमाल का फीचर है। और रियर एसी वेंट्स दोस्तों आप लोग दे सकते हैं, इसकी बहुत ही अच्छी क्वालिटी के हमें मिलते हैं। देखिए पीछे से ही दोस्तों हम इनको एडजस्ट भी कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों हमें बारह वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है, देखिए, जिससे पीछे हम आराम से अपना फ़ोन चार्ज कर सकते हैं। और ये गाड़ी दोस्तों अच्छी खासी अंदर से चौड़ी गाड़ी है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस गाड़ी में हमें बिल्कुल भी हम्प नहीं मिलता है, बिल्कुल ही फ्लैट गाड़ी मिलती है। इसमें आराम से पीछे तीन बंदे कंफर्टेबल बैठ सकते हैं, किसी को बैठने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो चलिए दोस्तों लास्ट में अब इस गाड़ी के प्राइस की भी बात कर ली जाए तो इस गाड़ी का दोस्तों अगर मैं एक्स शोरूम प्राइस की बात करूं तो आठ लाख छियानवे हज़ार रुपये दोस्तों हमें इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस पड़ता है। और अगर इसके ऑन रोड की बात करूं तो लगभग दोस्तों दस लाख रुपये में यह हमें ऑन रोड पड़ेगी। सो I hope दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो ओके बाय, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।